याद है आप सभी को, मैंने आप सभी से कहा था कि योगा टीचर की भर्ती आएगी और लो आ गई। तो अब आप बस एक घंटे की अच्छी खासी सैलरी लीजिए, अगर आपके पास ये ये योग्यताएं हैं तो। बस आप मेरे साथ बिल्कुल अंत तक बने रहिए, सारी जानकारी लीजिए। सबसे पहली बात तो ये, आपको वीडियो पूरा देखना चाहिए। दूसरे नंबर पर चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, जिससे आपके पास सरकारी योजनाओं और सरकारी भर्तियों से संबंधित संपूर्ण जानकारी आ सके। तो अब चलते हैं योगा टीचर की भर्ती के तरफ। नमस्कार, मैं हूं गौरव शर्मा और आप लोग देख रहे हो advise&education। जानकारी ये है आप सभी के लिए, सिर्फ आपको एक घंटे के लिए विद्यालय में जाना है और सरकारी तनख्वाह को समेट कर ले आना है और बाकी समय अपने घर पर बैठकर दूसरे काम कीजिए। जानकारी ये है आपकी HKRN हरियाणा कौशल रोजगार निगम में निकली है भर्ती योगा टीचर की। अप्लाई है भैया आज से 5/8/2024 और लास्ट डेट इसकी है आपकी 10/8/2024। सिर्फ आपके पास 5 दिन बचे हैं, अप्लाई कीजिए और नौकरी आपके हाथ में। इसके लिए आपको बता दूं, क्लास ट्वेल्थ क्लास पास होना चाहिए। दूसरे नंबर पर एज 18 नहीं है, 17 है, 17 से 42 साल। एससी और एसटी के लिए 5 साल की छूट है और ओबीसी के लिए 3 साल की छूट है। अ-, अगर आपके पास हरियाणा का डोमिसाइल है तो हरियाणा के निवासी हैं और आपके पास जो ये कास्ट सर्टिफिकेट है, ये कास्ट सर्टिफिकेट आपका 2023, 2022 या 2023 का बना होना चाहिए। सिलेक्शन परसेंटेज पर होता है, ये आपको पहले ही पता है। मैं आपको बताऊंगा कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा। सबसे पहले इस बात को समझिए, इसमें आपको चाहिए 1 ईयर का डिप्लोमा। याद हो तो मैंने आपको बताया था 1 साल का डिप्लोमा, और मात्र ट्वेल्थ क्लास के बाद ही हो जाता है। अब समझिए सैलरी जो आपको 1 घंटे की मिलेगी, सैलरी मिलेगी आपको 22,690 रुपए। इनमें से आपके कट जाएंगे लगभग लगभग 1800 रुपए जो आपको बाद में मिलेंगे। और आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी क्या है कि HKRN की जॉब एक साल बाद हट जाते हैं, लेकिन इसमें नहीं हटेंगे, क्योंकि उसमें तो ये कहानी होती है दूसरी जॉब्स में कि जो परमानेंट भर्ती आती है उनको कर लेते हैं और HKRN वालों को हटा देते हैं, लेकिन इसमें ऐसा कोई है ही नहीं। हरियाणा में अभी तक कोई परमानेंट योगा टीचर की भर्ती नहीं आई है, जिसके कारण आपको हटाया नहीं जाएगा। इस वजह से तो आप बिल्कुल खुशकिस्मत हो। 22,690 रुपए कमाल की बात है ना, सिर्फ आपको 1 घंटे के मिलेंगे।
सात से आठ स्कूल जाइए, योगा कराइए, अपने घर आ जाइए। ऐसा नहीं है कि पूरे दिन आपको स्कूल में रुकना है, ठीक है, और अपने दूसरे काम कीजिए। अब मैं आपको बताता हूं कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा। सबसे पहले आप इन डॉक्यूमेंट्स को अपना पूरा कर लीजिए, ये डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी आपको। सबसे पहले नंबर एक आपका आधार कार्ड, ये तो बेसिक सी चीज है। दूसरे नंबर पर आपकी फैमिली आईडी, तीसरे नंबर पे आपका कास्ट सर्टिफिकेट, जो भी आपका 2022 या 2023 का हो, ठीक है। फोर्थ नंबर पे इनकम सर्टिफिकेट, या आपकी जो इनकम है वो फैमिली आईडी में होनी चाहिए। बता दूंगा तभी मैं आपसे कह रहा हूं, बिल्कुल अंत तक बन रही है, आपको सरकारी नौकरी दिलाकर छोड़ूंगा इस HKRN की योगा टीचर की तो खासकर। पांचवें नंबर पर अगर आपके पास ईडब्ल्यूएस है तो ये समझो मजे आ गए। ईडब्ल्यूएस बनवा लेना, दो तीन दिनों में बन जाता है, और दस तारीख लास्ट है तो पांच दिन है, पांच नंबर मिल जाएंगे। सिक्स्थ है आपकी नो जॉब, एक एफिडेविट बनता है गवर्नमेंट तहसील से कि आपके घर में कोई भी सरकारी नौकरी नहीं है, कोई खास फर्क नहीं पड़ता इससे। अब मैं आपको बताता हूं कैसे। आधार कार्ड, इसके तो कोई नंबर नहीं होते। फैमिली आईडी में अगर आपकी पिछहत्तर हजार से एक लाख तक आपकी फैमिली इनकम है तो आपको मिलेंगे चालीस मार्क्स। कास्ट सर्टिफिकेट से कोई दिक्कत नहीं है, कोई नंबर नहीं मिलते। इनकम सर्टिफिकेट और फैमिली आईडी एक ही है। ईडब्ल्यूएस के मिलेंगे आपको पांच नंबर, नो जॉब के मिलेंगे आपको पांच नंबर। अब सेवंथ नंबर पे ट्वेल्थ, टेंथ, इनके फाइव फाइव यानी कि टेन हो गए। अगर आप ग्रेजुएशन लगाते हो तो भी आपको फाइव नंबर वो मिल जाएंगे। इसके बाद एट्थ नंबर पर आपकी एज, जो आपकी एज आधार कार्ड दर्शाएगा उस एज के आपको शायद एज के पांच और दस नंबर हैं। तो बाईस से लगभग लगभग छब्बीस तक तो पांच नंबर है, छब्बीस से लेकर जितनी भी एज आपकी ऊपर है वहां दस नंबर मिलेंगे। तो मैं यहाँ दस नंबर काउंट कर लेता हूं। तो चालीस और दस पचास और दस साठ और पांच पैंसठ और दस पचहत्तर, पचहत्तर नंबर ही बन जाते हैं। इन पचहत्तर नंबर की अगर मैं आपके बात करूं तो आपके पास साठ से सत्तर नंबर या पचास नंबर हो, पचास साठ सत्तर, तो आपका HKR में सिलेक्शन होने का सौ परसेंट चांस बढ़ जाता है। इसमें एक चीज और है, आपकी जो ये डिप्लोमा होगा ना आपका योगा टीचर वाला, उसकी जो परसेंटेज है उसके भी मार्क्स काउंट होंगे इसमें। तो आपको बता दूं उसके लगभग पांच या दस नंबर हैं, मुझे कंफर्म नहीं पता, लेकिन पांच या दस नंबर आपको मिलेंगे नहीं मिलेंगे अगर आपकी परसेंटेज अबव सेवेंटी या एट्टी है तो। और यही प्रोसीजर है HKRN में सिलेक्शन का, जिसके नंबर ज्यादा होते हैं, जिसका स्कोर ज्यादा होता है, उसी का सिलेक्शन हो जाता है। अब आपको दूसरी जानकारी जो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है, देखो सबसे पहले आप समझो बात को, इस हरियाणा में जो सबसे ज्यादा मान्यता दी जा रही है जिस डिप्लोमा को, जिसके थ्रू पहले भी लगे हैं, वो है आपका एन आई ओ एस। इसको कराती है दिल्ली, यानी कि केंद्र सरकार, ठीक है। इसमें बनते हैं आपकी सबसे ज्यादा परसेंटेज से, क्योंकि इसमें प्रैक्टिकल के मार्क्स ज्यादा हैं। अब बात करते हैं यूनिवर्सिटीज की, जैसे कि दिल्ली, कुरुक्षेत्र, और ये हरियाणा की है आपकी दूधौला। दूधौला है जो पलवल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है यूनिवर्सिटी वो, या राजस्थान में भी कई यूनिवर्सिटीज हैं। लेकिन इन यूनिवर्सिटीज से हमें एक नुकसान होता है, परसेंटेज नहीं बन पाती, क्योंकि मेरे पास बच्चों की कॉल आई है, उनकी परसेंटेज भैया साठ से लेकर सत्तर, और अभी कुछ दिन पहले जो दिल्ली में भर्ती हुई थी वो हुई थी बयासी परसेंट पे और तिरासी परसेंट पे, और वो भी यही लगे थे एन आई ओ एस वाले, ठीक है, जिन्होंने दिल्ली से करी थी। क्यों? क्योंकि इसकी सबसे ज्यादा परसेंटेज बनती है। ये दो बच्चे लगे थे, ठीक है, दिल्ली में, दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल। अब आपको ये एन आई ओ एस का डिप्लोमा मिलेगा कहां से? ये वन ईयर का डिप्लोमा होता है, और वन ईयर का डिप्लोमा होता है, इसको करवाते हैं हमारे फतेह राम जी, फतेह राम शर्मा। इसकी फीस के बारे में मुझे कोई खास नहीं पता, आपको मैं सारी जानकारी दे दूंगा, आप इनसे सारी जानकारी ले लेना। बस मैं आपको ये बता सकता हूं कि ये कराते हैं, ठीक है। मेरा तो फर्ज और काम यही है कि आपको सरकारी नौकरी के बारे में बताना और आप उसके फॉर्म को फिल कराना और आप बस जॉब लग जाओ, बस ये है मेरा काम। अब फतेहराम शर्मा कराते हैं वन ईयर का, इस, इस ये जो HKRN की भर्ती निकली है इसमें भी वन ईयर का है, लेकिन टू ईयर, टू ईयर का भी होता है इसमें। तो टू ईयर का कर लो या वन ईयर का कर लो, बात तो एक ही है। तो क्यों हम दो साल खराब करें, एक साल का ही सही रहेगा हमारे लिए। इसकी जो वन ईयर की क्लासेज हैं वो ऑफलाइन भी है और ऑनलाइन भी है। और अब आपको बता दूं, ये जो योगा टीचर का डिप्लोमा है ना, ये चल रहा है फिलहाल, इसके एडमिशन चल रहे हैं, और इसके एडमिशन की जो लास्ट डेट है वो है पंद्रह, पंद्रह आठ दो हजार चौबीस। इस पंद्रह आठ दो हजार चौबीस से पहले आप एडमिशन ले लीजिए इस एन आई ओ एस दिल्ली से जो कराते हैं फतेहराम सर जी। इससे आपको फायदा ये होगा, एक साल का डिप्लोमा मिल जाएगा और आपको लगभग लगभग एक घंटे के अंदर जो सैलरी मैंने बताई वो फ्री फंड की मिल जाएगी, ठीक है, कोई खास फीस है नहीं। इससे अलग इसी डिप्लोमा से आपको दिल्ली में नौकरी मिल जाएगी, परमानेंट सरकारी, जो पहले मिल चुकी है लोगों को। अभी भर्ती आएंगी हरियाणा में भी और दिल्ली में भी, क्योंकि इलेक्शन का टाइम है। और अभी तक जो योगा टीचर की पर्टिकुलर भर्तियां हुई हैं वो हुई हैं आपकी स्टेट में, दिल्ली, पंजाब और आपका राजस्थान, एक और है मध्य प्रदेश, ठीक है, और एक और है उत्तर प्रदेश, उसमें भी योगा टीचर की भर्ती हुई है। लेकिन हरियाणा में भी परमानेंट भर्ती नहीं हुई, सिर्फ HKRN के थ्रू लिए हैं। इस भर्ती के लिए आप मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, है ना कितनी खुशी की बात।
और अभी कुछ दिन पहले बिहार के लिए भी नोटिफिकेशन आया था मेरी नजर में। तो आप लोगों के लिए सबसे बेहतर मौका है, आप लोग एक साल का इस डिप्लोमा को करें, ऑनलाइन या ऑफलाइन अपने घर बैठे भी कर सकते हैं। तो आपके पास सुनहरा मौका है। अब मैं दे देता हूं आपको नंबर ताकि आप लोगों का फायदा हो सके। Nine six seven one three seven one five one five. ये आपको सारी डिटेल दे देंगे कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स इनको देने और कब कब आपको इनकी जरूरत पड़ेगी, ये सारा कुछ आपको बता देंगे, एड्रेस वगैरह सारी चीजें। अगर आप चाहो तो फोन पर भी अपने डॉक्यूमेंट्स जो ये बताएं उनको सेंड कर दें, जो इनकी फीस रहेगी लगभग लगभग वो आपको बता देंगे। और आपको एक बात और बता दूं, आप मेरा नाम ले देना, आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा कि हमें जो जानकारी मिली है सर, ये गौरव सर ने दी है, जिनका चैनल है advise&education. और आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप जब उनके पास जाओगे या उनसे बात करोगे तो आप उनको बता देना, दिखा देना कि सर हम, अरे हमको ये जानकारी इस चैनल से मिली है और हमने इनका चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। ये मैं आपको मुजबानी भी कह रहा हूं और लिखकर भी दे सकता हूं। और आप चाहो तो मेरे पास कमेंट भी कर सकते हो। और अब की बार मैंने इन फतेहराम सर का नंबर दिया है, उस समय तो मुझे दिक्कत आई थी, बहुत सारे लोगों ने कॉल की थी, तो मैं उनको इन सर का ही नंबर देता था। अब की बार मैंने डायरेक्ट इनका नंबर दे दिया, अब आप इनसे ही सीधा कंसल्ट करो। अब आपके पास सुनहरा मौका पांच तारीख से लेकर दस तारीख के बीच में तुरंत जाओ तहसील में, ईडब्ल्यूएस का बनवाओ, इनकम सर्टिफिकेट बनवाओ, दो तीन दिनों में बन जाता है, घबराने की जरूरत नहीं। दस तारीख तक आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। अपने स्कोर को पचास से साठ सत्तर तक पहुंचा दो, HKRN में आपका सिलेक्शन वन ईयर का डिप्लोमा लगेगा बस। तो प्लीज अब आप इस नौकरी को छोड़े ना, फ्री फंड की नौकरी है। और जब पक्की नौकरी आएगी दिल्ली में आने वाली है अठारह हजार की, और हरियाणा में आएगी लगभग लगभग पच्चीस हजार के समथिंग घोषणा हुई है, आने वाले दो या तीन महीनों में हो जाएगी ये भर्ती। तो प्लीज आप जरूर इस काम को करें। मेरा उद्देश्य आपके घर में सरकारी नौकरी लाना है, ये आपको भी पता है, और इंसान के बोलने से ही पता चल जाता है कि वो आप लोगों के लिए कितना समर्पित है। तो प्लीज आप इस काम को करें। जरूर इस वीडियो को आप शेयर जरूर करें अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर, और लाइक करना ना भूलें। भैया आप लाइक बहुत कम करते हो, लाइक करने से हमें मिलता है मोटिवेशन, और फिर हम लोग आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं ताकि आप लोगों के लिए और अच्छी से अच्छी भर्ती लाई जा सके। कमेंट करना ना भूलें, कोई बात हो तो मुझे कमेंट में बताएं, मैं आपके हर कमेंट का जवाब दूंगा। नमस्कार।